अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं makhni chicken gravy. बहुत ही ज़बरदस्त मज़ेदार बनती है और डिलीशियस होती है। तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट्स से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए एक कढ़ाई के अंदर चूल्हा चालू कर दीजिए। सबसे पहले तो उसका उसमें थोड़ा तेल डाल दीजिए। यहाँ पर मैं चार टेबलस्पून जितना मक्खन यानी कि बटर डाल देती हूँ। थोड़ा मेल्ट हो जाने दीजिए। यहाँ मैंने चार हरी इलायची डाली है, उससे भी थोड़ा तड़तड़ा जाने दीजिए तेल में। उसके बाद डाल दीजिए, यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को पीस कर डाला है, ये डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक फ्राई कर लीजिए मीडियम आंच पर। हाँ, अब दो तीन मिनट तक फ्राई करना है इसी के लिए कि ये जो तेल है ना बस वहाँ छूटने लगे वहाँ तक ही हमें करना है। ये देखिए तेल छूटने लगा ना, तो अब यहाँ हमें ये एक किलो तक की चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने मैंने साइड पर रख दिया था। तो ये सारी डाल दीजिए। चूल्हा मैंने फास्ट आंच कर दिया है और इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक तकरीबन फ्राई कर लें, सो that ये जो चिकन है ना उसका कलर चेंज हो जाए। बस वहाँ तक हमें फ्राई करना है। चिकन का कलर चेंज हो जाए तो डेढ़ टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। इसे भी डालकर बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता और ये अदरक लहसुन के पेस्ट का कच्चापन नहीं चला जाता। सब समझिए ना, दो मिनट में तो आराम से हो जाएगा। जब कच्चापन चला जाए तो चूल्हे को सबसे पहले तो कर दीजिए स्लो आंच। तेल भी छूट गया है। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैं एक छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर भर कर डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए। दो छोटे चाय के चम्मच चिली फ्लेक्स के भी डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर आता है, मतलब वाइट पेपर पाउडर, वो डाल दीजिए। आप चाहें तो वाइट पेपर पाउडर ना हो तो काली मिर्चों का पाउडर डाल सकते हैं। ये डालकर चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक मसाले में चिकन को भून लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा कि नीचे चिटके ना ना। दो तीन मिनट हो चुकी है, मीडियम आंच पर मसाले अच्छे भून चुके हैं। आप देख सकते हैं तेल छूट चुका है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ थ्री फोर्थ कप गाढ़ी दही। अच्छा, दही खट्टी भी नहीं है, मीठी भी नहीं है, नॉर्मल टेम्परेचर पे है। और चूल्हे को कर दीजिए फास्ट आंच और इसे बार बार चलाते हुए जो दही है इसे भून लीजिए। हमें तब तक भूनना है जब तक है ना तेल नहीं छूट जाता। तकरीबन उसे भी दो तीन मिनट लगेगी। जब अच्छा तेल छूट जाए और दही भून जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक कप जितना पानी। अच्छा, अब आपको ये है कि आपको कम ग्रेवी चाहिए तो आप आधा कप डाल सकते हैं, पौना कप डाल सकते हैं, बट मैंने एक कप डाला क्योंकि हम ज़्यादा ग्रेवी खाते हैं। अब इसे एक बार उबाल आ जाने दीजिए फास्ट आंच पर। ये देखिए उबाल आ गया ना, तो अब इसे स्लो आंच करके ढक कर पंद्रह सत्रह मिनट तक पकने दीजिए। आप तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती।
पंद्रह सोलह मिनट हो चुके हैं। मेरी चिकन छोटी थी तो अच्छे से गल चुकी है। अगर आपकी बड़ी हो तो बीस मिनट भी लग सकती है। एक बार चला लीजिए। अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर और वन फोर्थ कप मलाई। अच्छा, मैं बाज़ार की ले रही हूँ, आप घर की भी ले सकते हैं। कुछ नहीं, दूध के ऊपर की जो मलाई है वो ले लीजिए, चाहे तो बहुत अच्छे से फेंट लीजिए या फिर मिक्सर जार के अंदर डालकर ब्लेंड कर लीजिएगा और फिर डालिएगा। अब इसे चला लीजिए और इसे स्लो आंच पर आधे एक मिनट तक रहने दीजिए। तब तक हम एक दूसरा प्रिपरेशन कर लेते हैं। सालन है ना, उसे मैंने पीछे के चूल्हे पर रख दिया है स्लो पर। यहाँ फ्राई पैन का चूल्हा चालू कर दीजिए। अच्छा, ये मैं बता देती हूँ, एक बड़े साइज़ का टमाटर है, इसे मैंने बिज्जे निकाल के ऐसा मोटा मोटा स्क्वायर शेप में काटा है। वो शिमला मिर्च एक बड़ी थी, उसके भी बिज्जे निकाल के मोटा मोटा काटा है। तीन चार हरी मिर्चियाँ लंबी लंबी स्लिट मार लीजिए और ये एक इंच का अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ लंबा लंबा थिन स्ट्रिप में है। अब ये फ्राई पैन के अंदर तीन टेबलस्पून जितना मक्खन यानी कि बटर डाल दीजिए। थोड़ा सा तेल भी डाल दीजिए कि मक्खन जो है वो जले ना, और इसे थोड़ा मेल्ट हो जाने दीजिए। अब थोड़ा मेल्ट हो जाए तो हमारी ये जो सब्जियां कटी हुई हमने साइड पर रखी है, ये सारी डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और इसे बार बार चलाते हुए तकरीबन समझे ना दो मिनट तक फ्राई कर लीजिए। मैंने चूल्हा मीडियम कर लिया है। जब दो मिनट फ्राई हो जाए तो हमारी जो साइड पर रखी है पतीली, ये सारा जो हमने ये फ्राई किया है चिकन के अंदर डाल दीजिए और इसे डालकर तकरीबन आधे एक मिनट तक मीडियम आंच पर पकने दीजिए। जब आधा एक मिनट हो जाता है तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। आधा पौना मिनट हो चुका है तो मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद। अच्छा, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है ये सब्जियाँ डाल के, बस आधा या एक मिनट ही फ्राई करना है हमारे जो चिकन के अंदर। अब यहाँ पर मैंने चूल्हा कर दिया बंद। अब आप निकाल लें गर्मा गर्म एक प्याले के अंदर और ये बन गई हमारी डिलीशियस makhni chicken gravy. मैंने थोड़े से अदरक साइड पर रखे थे कटे हुए, ये डाल देती हूँ। अच्छा, ग्रेवी आपको ज़्यादा लग रही है तो आप मीडियम आंच पर या फास्ट आंच पर सुखा भी सकते हैं। तेल छूटने लगे तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। हरी मिर्चियाँ और चिली फ्लेक्स अपने स्वाद अनुसार डालिएगा ये रेसिपी में।
है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये वाली रेसिपी आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए ये वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।